आज से तक्रीबन आधी सदी पहले उत्तर प्रदेश के बुंदेल खंडिला के में एक 9 साल की लड़की जमीन हडपने के खिलाफ अपने ही चाचा से लड़ जाती है और अपने चचेरे भाई का सर फोड़ देती है मजदूरी न मिलने पर मालिक के मकान को रातोरा दोस्त कर देती है इस सबसे नाराज उसके घर वाले मातर 10 साल की उम्र में उसकी उम्र से कई गुना जादा बड़े व्यक्ती के साथ जबर दस्ति उसकी शादी कर देते हैं पती के घर पर भी वा दमन शोशन वा बलातकार का श का शिकार होती है वापस आती है तो डकेतों का गिरो उसका अपारण कर ले जाता है और आपशी रंजिस में जब दूसरा गिरो उसे अपने गाउं ले जाता है तो कई दिनों तक दरजनों लोगों द्वारा फिर से बलातकार का शिकार होती है उसे नंगा पूरे गाउं में गुमाया जाता है यह सब कुछ सहते हुए उसकी उम्र 20 साल से भी कम होती है इसके बाद उस लड़की ने खामोशी से चुप रहना नहीं चोना उसने आत्महत्या भी नहीं की उसने चोना प्रतिरोध और बिना मुकदमे के उसे 11 साल जेल में रखा गया जब उसने आत्मसमरपण कर दिया तब वो जेल से बाहर आती है और इस लोकतांत्रिक देश में चुनी हुई पत्निधी बनकर संसत्त तक पहुँचती है मगर इस देश ने कभी उसे स्वीकार नहीं किया आजाद भारत में पहली बार होता है कि संसत्सत्र के वक्त दिल्ली के वी वी आई पी लाके में दिन दहाडे उसकी गोली मार कर हत्या कर दी जाती है अपरादी शान और शौकत से आकर कहता है कि उसने 20 साल पहले के ठाकुरों के अप्मान का बदला ले लिया है वमेला जो एक साथ जाती वाद सामन्त वाद और पित्र सत्ता से लड़ती हुई अपने मुकाम में कामयाब होती आगे बढ़ती है मगर इस जमाने को वो रास नहीं आती है वमेला जो डकैट से रॉबिन हुट तक का सफर और दूरगा भवानी की पूजा से बुद्धिष्ट होने की यात्रत तेह करती है जिस पर दुनिया में कई किताबें लिखी जाती है टाइम्स मैगजीन उसे दुनिया की विद्रोही नाइकाओं में शुमार करता है मगर इस देश के बुद्ध जीवी तबके के दौरा कभी वस्वीकार नहीं की जाती है वमेला जो ये सवाल उठाती है कि सीता का अपरण करने मातर पर रामण का हर साल पुतला जलाते हो और जब मैंने अपने अपमान का बदला लिया तो मुझे डकैट कहते हो वमेला जो कहती है कि मैं दुबारा कभी औरत बनकर गरीब कमजोर जाती में नहीं पैदा होना चाहूंगी वमेला जो ये खाब देखती है कि इस मुलक में कभी किसी औरत के साथ जल्म ज्यादती नहो एक लब विसेना बना करके वह जेल में बंद महिलाओं से लेकर घरेलू हिंसा के शिकार महिलाओं के लिए काम करती है पस महिला के गुजरे अर्सा हो गया मगर आज भी वह अपने इलाके के लोग गीतों विवागीतों में बड़ी शान और शौकत से याद की जाती है जी हम बात कर रहे हैं अजाब भारत की क्रांतिकारी विद्रोही महिला फूलन देवी पर सामाजिक नयकी पाठशाला के इस खास एपिसोड में अभिवादन कबूल करिये लक्षमड यादों का और स्वागत है आपका सामाजिक नयकी पाठशाला में कितना खराब लगता है एक औरत को अपने रोते हुए पती को छोड़ कर मरना जबकि मर्दों को रोती हुई इस्तरी को मारना भी बुरा नहीं लगता औरतें रोती जाती हैं मरद मारते जाते हैं औरतें रोती हैं मरद और मारते हैं औरतें खूब जोर से रोती हैं मरद इतनी जोर से मारते हैं कि वे मर जाती हैं इतिहास में वह पहली औरत कौन थी जिसे सबसे पहले जलाया गया मैं नहीं जानता लेकिन जो भी रही हो मेरी मा रही होगी मेरी चिंता यह है कि भविश्य में वह आखरी इस्त्री कौन होगी जिसे सबसे अंत में जलाया जाएगा मैं नहीं जानता लेकिन जो भी होगी मेरी बेटी होगी और यह मैं नहीं होने दोंगा यह पंक्तियां है रमा शंकर यादो विद्रोही की और फूलन देवी पर बात करते हुए न जाने क्यों यह पंक्तियां बेतर मौजु होकर याद आती फूलन देवी एक ऐसी महिला जिसके साथ अन्याय उसके अपने इलाके के लोगों ने ही नहीं किया आजाद भारत के सबसे बड़े लोगतांतरिक संस्थान संसद में चुन कराने के बाद भी इस देश ने उसे न कबूल करके उसे ज़ादा बढ़ान नयाय किया उसके संघर्षों को वह तवज्जों नहीं दी गई जो मिलने चाहिए थी फूलन देवी आजाद भारत में इस्तरी संघर्षों का एक प्रतीक बननी चाहिए थी जो नहीं बनी फूलन देवी को हिंसा का प्रतीक, डकैत, दस्य सुंदरी और अपराधी गोशत कर दिया गया दुनिया में जिस महिला को विद्रोही नाईकाओं में शुमार किया गया हो उसे अपने ही देश में वह जगे नहीं मिली जिसकी वह हकदार थी आज हम बात कर रहे हैं फूलन देवी के उस पूरे जीवन काल पर जिसे नई प्रती को जानना बेहत एहम बन जाता है और खास कर महिलाओं के संघर्ष के जब बात हो जेंडर जेश्टिस के जब बात हो तो फूलन देवी की बात के बिना ये सारी बात्चेत अधूरी वह उथली होगी फूलन देवी का जन्म उत्तरप्रदेश के जालोन जिले के गुहरे का पुर्वा नामा के गाउं में दस अगस्त 1963 को मलाह जाती के एक बेहत गरीब सामाने परिवार में हुआ पेता किसान थे जिनके पास बहुत थोड़ी सी जमीन हुआ करती थी वह इलाका चंबल के आसपास का था जहां किसी भी तरह का कोई भी विकास, कोई भी सुविधाएं, बुनियादी सुविधाएं भी नहीं पहुँच पाई थी बेहत पिछड़े लाके में, बेहत सामाने परिवार में, बेहत गरीब रिष्ट भूमे में मला जाती में फूलन की परवरिश शुरू होती है फूलन जब 9 साल की होती है तो उनके चाचा मया दिन जब उनकी जमीन पर कब्जा करने की कोशिश करते हैं तो सारा परिवार खामोशी अक्तियार करता है मगर फूलन देवी अपने इंटर्व्यू में से ले करके अपनी आत्म कथा में इस बात को याद करते हुए कहती है कि वो अपने चाचा से लड़ती है और अपने चचेरे भाई का सर फोर देती है एक गटना का जिक फूलन देवी अपनी जीवनी में करती है कि एक बार दिन भर काम कराने के बाद भी उसे जब मजदूरी नहीं मिलती है तो रात में उस मालिक के मकान को जाकर की गिरा देती है यानि फूलन बच्पन से एक विद्रोही तेवर में पलती बढ़ती है यह सब देखकर परिवार बेहत खफा होता है मातर दस साल की उमर में फूलन देवी का विवा उनसे बीस-पचीस साल उमर में बड़े अधिर पुतिलाल मला से कर दिया गया पुतिलाल मला के घर जब फूलन जाती है और जब दस्ती उनका गोना कराया जता है एक इंटर्विव में फूलन की मा कहती है कि हम मजबूरी में उसे यहां से भेज रहे थे क्योंकि वह बहुत विद्रोही और गुसैल सुभाव की हो रही थी उसे नाराजगी होती है अपने आस पास के माहौल को देख करके और जब पुतिलाल मला के घर पूलन जाती है तो वहां बहुत ज़्यादा दमन, हिंसा, मारपीट के साथ साथ जबरदस्ती बलातकार का शिकार होती है फूलन बीमार होती है तो वापस अपने घर चली आती है कुछ दिन बाद जब स्तिती सामाने होती है और जब वापस अपने घर पुति लाल मला के जाना चाती है तो उसे वहां जाकर पता चलता है कि उसने दूसरी शादी कर लिए और इसे मार पीट कर बगा देता है फूलन वापस आती है जब फूलन अपने मा के यहां रहने लगती है और अपनी चाचा से फिर अपनी जमीन के हिस्से को लेकर के लड़ना शुरू करती है तो कहानी ये मिलती है कि मायादीन उन्हें जूटे मुकदमे में फिर से फंसाती है पुलिस पकड़ कर ले जाती है और कई जगे ये किस्सा दर्ज है कि पुलिस थाने में भी फूलन के साथ बलातकार होता है उसके बाद 16 साल की उम्र में उसे दकैतों का एक गिरोह जबरदस्ती घर से उठा ले जाता है और वहां भी उसका शोशन किया जाता है वहीं आपसी रंजिस में ठाकूर डाकूरों का एक गिरोह जिसमें शिराम ठाकूर और लाला ठाकूर ये लोग होते हैं जो आपसी रंजिस में किसी पुरुष के हत्या का बदला लेने के लिए फूलन देवी को जबरदस्ती उठा ले आते हैं और बहमई गाओं में कई दिनों तक दरजनों लोगों द्वारा फूलन का बलातकार किया जाता है उसे नंगा पूरे गाओं में गुमाया जाता है फूलन अपने इंटरिव्यू से लेकर के अपने किताब में इस घटना को याद करते हुए सिहर जाती हैं और कहती हैं कि मैं पूरे गाओं से मदद मांगती रही लेकिन किसी गाओंवाले ने मदद नहीं की और मेरा कई दिनों तक शोशन होता रहा मैं बेहत बीमार और तूट चुके थी और उसके बाद फूलन वापस जब किसी तरह भागने में सफल होती हैं तो वह डाकूओं के गिरों के साथ विक्रमला के साथ और नए तरह से अपने पूरे गिरों को एक जुट करती हैं और अपने अन्याय अत्याचार वशोशन का बदला लेने के लिए 14 फरवरी 1981 को बहमई गाओं में आती हैं वहाँ शादी चल रही होती है इस किस्से को बहुत ध्यान से समझेगा इसको लेकर के इस सारा विवाद है कहाई यह जाता है कि फूलन निर्दोश गावालों की हत्या कर देती हैं जिसमें 22 लोगों पर गोली चलती है 21 या 22 लोगों की मौत हो जाती है मगर जब फूलन देवी के अपने इंटरव्यू और अपने किताबों को पढ़ेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि यह तत्त चुपाया गया कि फूलन देवी लगातार उन लोगों से यह पूछती है कि यह ठाकुर लाला राम और श्री राम कहा है आप हमारी मुखविरी करते हो तो हमें इनका पता बता दो जितने लोगों ने हमारा बलातकार किया उस गाओं में कोई भी व्यक्ति फूलन की मदद नहीं करता न तो जब बलातकार होता है तब कोई गाओं वाला मदद करता है और न जिस दिन 14 फरवरी 1981 को जब फूलन बहमाई आती है तो वो पूछती है कि कहां है वो लोग आप मुझे बताओ मेरी मुखविरी आप इन से करते हैं तो हम आपको छोड़ देंगे आप उनका पता हमें बता दीजिए लेकिन गाओं में सब लोग ये कहते हैं कि हमें नहीं पता कहां हैं कैसे हैं क्योंकि उसके आने के पहले वो सारे अपरादी जो बलतकारी थे वो गाओं छोड़ चुड़ चुके होते हैं और इसके बाद उस करोध में उस गुसे में फूलन जब ये कहती है कि आप क्यों आप नहीं बता रहे हो आप क्यों उनका पक्ष ले रहे हो जो बलात कारी है दकैत है जिन्होंने मेरी अस्मत लूटी है मेरी इज़त लूटी है और इस करोध में फूलन उस 22 लोगों के उपर फूलन का गेरो हमला करता है जिसमें से 21 से 22 लोग मारे जाते हैं आज भी आप जाएंगे तो वहां उन्हें शूर वीर कर्म वीर कहा गया है ये बात ठीक है इस पर आप बहस कर सकते हैं कि जिन्होंने बलातकार किया उनको नहीं मारा गया मगर हिंसा अपराग इन सब का अगर स अगर आप नहीं कर पा रहें तो आप किसी भी तरह से न्याय के प्रक्ष में नहीं खड़ें जिस महिला का इतना बलातकार हुआ वह महिला अपने इंटर्व्य में बोलती है कि मेरे पास दो रास्ते थे या तो मैं आत्मत्या कर लेती या तो मैं चुप-चाप सब सहती और जैसे बाकी महिला हैं सहरे थी वैसे सहती लेकिन मैंने यह समझा कि यह जो जाती वाद है बड़ी जाती के लोग छोटी जाती की महिलाओं को वस्तु समझते हैं फूलन अपने इंटर्वी में ये कहती है कि मैं अगर नहीं बोलती तो जाने कितनी महिलाओं का शोषण होता आया था वैसे ही जाने कितनी महिलाओं का शोषण होता चला जाता तो प्रतिरोज सौरूप में प्रतिकार करते हुए मैंने उस जाती वर्चस के सामंती पित्त सतात मकर उस पूरी सनचना पर हमला किया और इसे ये कहा जाता है कि फूलन देवी हिंसा वहत्या की बात करती है तो जो शूशन महिलाओं पर आज भी चला आ रहा है और ये इंटरिव्यू आपको जरूर पढ़ना चाहिए भी भी सर पर ये इंटरिव्यू मिलेगा जिसमें हाथ र के के लोग हैं अगर हमें नयाय नहीं मिला तो हम फूलन जैसा हत्यार उठा लेंगे फूलन देवी ने वह आत्मिश्वास इस देश के महिलाओं के भीतर भारा दो साल तक उत्तर प्रदेश और मद्परदेश राजस्थान कई जिलों की कई राज्यों की पुलिस फूलन को पकड़ती रही लेकिन वो नाकामयाब थी फूलन की तस्वीर तक पुलिस के पास नहीं थी और लगातार फूलन को अपराधी बना करके इनकाउंटर करने की कोशिश की जा रही थी बहमें हत्या कांट के बाद उत्तर प्रदेश में वीपी सिंग की सरकार थी और वीपी सिं क्या जाती वर्चस में ठाकुरों की डकैती वाला मामला अगर सोचिए एक सामाजिक सरचना में दलित पिछड़े आदिवासी हैं तो वह डकैत कैसे बनेंगे पहले यानि उनके उपर जाती सामनती ताकतों का दमन होता है और इसकी प्रतक्रिया में यह किया गया लेकिन इस और इसलिए फूलन देवी के साथ कभी भी इस देश की अकेडमिया ने इस देश की बुद्ध जीवियों ने नयाय नहीं किया और दो साल तक फूलन देवी लगातार छिपती रही लेकिन जब इंदरा गाधी की पहल पर अरजुन सिंग की सरकार के सामने उन्होंने यह प्र देश को चुना तो जब फूलन देवी को आत्मसमरपड करने के लिए आना था तो उस समय लाखों लोगों की भीर सड़क पर आ गई और वो लोग को लोग थे वो लोग वो लोग थे जो यह समझते थे कि फूलन देवी उनकी आवाज है उनका आत्म विश्वास है क्योंकि फूलन देवी उनके लिए रॉबिन होट थी फूलन देवी गरीबों कमजोरों मजलूमों के पक्ष में खड़े हो करके नियाय की बात करती थी और ये सब किस्सा होता है फूलन देवी आत्मसमरपड करती हैं वो अपनी शर्तें रखती हैं इंद्रा गांधी का एक वाक्या है बीबी सी पर ये इंटर्व्य आपको जरूर देखना चाहिए इसमें वो किस्सा मिलता है कि जो चतुरवेदी एस्पी था वो जब जाकर के अरजुन सिंग और इंद्रा गांधी राजिव गांधी सारे लोग होते हैं उनने सुक्तिरासी की बात है जब उनसे कहते हैं कि ये फोटो देखिए हमने पहली फोटो फूलन देवे के लिए तो मेडम प्राइम मिनिस्टर कहती हैं कि यह तो बहुत सुंदर नहीं है उसे दस से सुंदरी कहा जा रहा था और बात में इस मीडिया ने यह आप मानित किया कि वो तो देखने में सुंदर नहीं है वो तो बह यूटी प्रोड़क्ट बेशती है वहाँ फेमिनिजम की बात फूलन देवी की इस पूरे जीवन संगर्ष के बिना उथली नहीं लगेगी आत्मस्वारपण होता है 1983 में शर्थ फूलन देवी और ये रखती है कि उनके किसी भी गिरों के सदस्य को फासी नहीं दी जाएगी और उनको बाकाईदे पूरे आत्मसम्मान के साथ उनको गिरफतार किया जाए आत्मसमरपण करने के बाद जेल में रखा जाए और उत्तर प्रदेश मना रखा जाए तो 1913 से 1924 बे तक लगातार फूलन देवी जेल में रहती है और याद रखे 11 साल जेल में फूलन देवी रहती है जब तक कोई मुकदमा कोई सुनवाई नहीं होती है कि वालातमसमरपण किया और जेल में रखती है यह नयाय प्रक्रिया जब भी आप इस तरह के विमर्शों पर आग बबूला हों आपके कान से धुआ निकलने लगे कि वो हिंसा करती है उन्होंने बेगुनाहों क कोई लोग हैं जिनके कोड मुकदमों की सुनवाई नहीं हो रही है फूलन देवी 11 साल जेल में रही है और उनके मुकदमे की कोई सुनवाई ही नहीं हुए फूलन देवी का यूटरस निकाल दिया गया चुपके से जेल में ताकि कोई दूसरी फूलन देवी ने पैदा हो जाए और इन सब के साथ 1994 में जब मुलायम सिंग्यादो फूलन देवी के उपर लगे सारे आरूपों को बरी करके उन्हें जेल से बाहर करते हैं तो पूरे इस देश के सियासत में भूचाल आता है कि कैसे एक अपरादी एक डिकायत को जेल से बाहर कर दिया गया ये वो दोर नहीं था जब लोग मुक्षमंत्री बनने के बाद अपने उपर लगे मुकदमों को खुदी वापस कर लेते थे लोग तड़ी पार होने के बाद भी इस मुका मिला उस वह मुका आता है उनीस उचानवे में जब मिरजापुर से फूलन देवी को लोग सभा का चुनाव लड़ने के लिए समाजवादी के टिकट पर यह पहल कदमी करने का मुका मिलता है 1996 के लोगसभा चुनाव में फूलन देवी को समाजवादी पारिटी लोगसभा का प्रतैशी बनाती और यह राजनीटी के भुचाल के लिए परियाप्त था एक मला जाती की महिला जैसने आत्म सम्मान के लिए अपने वजूद के लिए आवाज उठाई उसको जेल से बाहर निकाला गया और उसको चुनाव लड़ने के लिए कहा गया एस देश को यह कबूल ही नहीं था तमाम आरूप लगाए गए कि यह तो बहुत बड़ा अपमान है लेकिन फूलन देवी लगातार अपने इंट्रिव्यू से अपने किताब में कहती है अवर का हर साल फूलन देवी का सवाल था पूलन देवी से सवाल पूछा जाता है कि आपके साथ सबसे प्रभी त्रासदी क्या है तो उनों ने कहा कि मुझे अगर मौका मिले तो मैं फिर से इक बच्ची बनना चाहूंगी और नया जीवन जीना चाहती हूँ मैं फूलन देवी नहीं बनना चाहती और इस देश में किसी के साथ बनना हो जो फूलन देवी के साथ हुआ ये आत्मेश्वास ये दृष्टी थी फूलन देवी की और उनेस चानवे के चुनाव में वह समाजवादी पालिटी के टिकट पर मिर्जापुर से चुनाव जीतती हैं और अंठानबे के चुनाव में वो लोकसभा में हार जाती हैं फिर तेरहवी लोकसभा के चुनाव में वो फिर से जीत जाती हैं और उसके बाद 25 जुलाई 2001 का दिन दिल्ली में संसत सत्र चल रहा होता है VVIP लाके में संसत एक महिला जो संसत के लिए जो आवास आवांटीत है वहां रहती है और वहां उनकी दिन दहाड़े हत्या हो जाती है कल बना करिए कि यह सब कैसे हो गया यह कितना असान है यह संसत सत्र चल रही है VVIP लाका संसतों का आवास और लोक सभाब में लंच होने के बाद जब फूलन देवी वापस अपने घर आ रही होती है तो वहां उनके हत्य हो जाती है अब हत्या के पीछे कहानी क्या कि फूलन देवी ने एकलब विसेना बनाई थी यहां से आपको समाजिक नयकी वैचार की समझनी चाहिए फूलन देवी दुरगा भवानी से होते हुए बुद्धिष्ट होने की यात्रा करती है फूलन देवी पढ़ने के लालाईत होती है एक इंटर्वु में कहती है कि मैं पढ़ना चाहती हूँ क्योंकि मैं नया जीवन जीना चाहती हूँ मुझे किताबें पढ़ना पसंद है मुझे लेखना पसंद है कलपना करिए उस महिला को जिसे यह सब मौका ही नहीं मिला गया और उसकी असमत को इस तरह कुछला गया गोया उसके लाइफ की कोई डिगनिटी नहीं हो कहां है समविधान, कहां है नया, कहां है इंसा की परिभाशाएं वो सारे अपराधी करन की परिभाशाएं कहां है जब ये बाते सामने आती तो फूलन देवी एकलब सेना बना करके वन्चितों, शोषितों के बीच एक काम करना चाहती है वो लगातार रामविलास पासवान के साथ या आप राखी बाते हुए रामविलास पासवान को इन तस्वीरों में देखे या मुलायम सिंग्यादों को बार बार कहती है कि उन्होंने मुझे एक नया जीवन दिया वो लगातार यह कहती है कि मुझे इस देश के महिलाओं के लिए काम करना वो जेल में बंद महिलाओं के लिए काम करती है वो घरेलू हिंसा के शिकार महिलाओं के लिए काम करती है उसके साथ एक उमा कश्यप नाम का व्यक्ति उसका दोस्त आता है और जो मिलने के लिए आते हैं और कहते हैं कि ये एक व्यक्ति है जो आपके साथ काम करना चाहता है और वह होता है शेर सिंग राडा 25 जुलाई 2001 का दिन नाग पंचमी का दिन उसी शेर सिंग राडा को ये उमेज सिंग ने BBC के इंटरिवू में खुद अपना ये बयान दिया है कि उसको फूलन देवी ने अपने हाथ से खीर खिलाई क्योंकि वह एक दो दिन पहले आ चुका थ फूलन देवी के गर जो एकलब विसेना के साथ मिलकर के काम करने की बात कह रहा था और जब वह उस फूलन देवी लोकसबा जाती है उतनी देर में ये साजिश को मुकाम दिया जाता है और जब वापस दो पहर में अपने साथी सांसत की गाड़ी से फूलन देवी आती है क् उस समय उनकी गाड़ी बनने को गेरेज में गई होती है तो वो साथी सांसत अपने सांसत आवास के दरवाजे पर जब पहुंचते हैं तो फूलन देवी कहती हैं अब हम यह उतार दीजी यहां से हम पैदल चले जाएंगी और उसी के गेट पर वो हरे रंग की मारूती खड़ी होती है जिसमें तीन नकाब पोश व्यक्ती पहले से घात लगाए बैठे होते हैं और फूलन देवी इधर से उतर कर पैदल आती है संसत की गाड़ी निकल जाती है और इधर से यह तीनों व्यक्ती पाँच गोलियां फूलन देवी पर चलाते है जिसमें से तीन उनके शरीर पर लगती है और मस्तेश पर लगती है और फूलन देवी की वहीं हत्या हो जाती है और वो शेर सिंग राड़ा उस समय घर में रहता है और उसके बाद वो तुरंट वहां से फरार हो जाता है और दो दिन बाद वो सहरन पूर पुलिस के सामने हाजिर होता है और खुद एक बालिया बयान देता है कि मैंने 20 साल पहले राजपूतों की आन बान शान में जो काला धबा लगा था बहमाई कान उसका बदला लिया है और मैंने फूलन देवी को मारा है बात में तमाम इंटर्विव में वो शेर सिंग राड़ा पलड़ जाता है कि मैंने हत्या नहीं की लेकिन शुरुआत में उसने ये बयान दिया आरोप लगता है कि फूलन देवी के पती उमेद सिंग भे इस घटना में शामिल है बहुत तरह के विवादें बहुत तरह के राजनी थी है मगर अफसोस की बात ये कि एक महिला जो जब तक डकैट समझी गई तब तक वो अलग तरह से साजिशों का शिकार होती रही जेल में रही तो अलग तरह से साजिशों का शिकार होती रही और जब वो एक नया जीवन जीना चाह रही थी वो एक नया सफर का अगास कर रही थी एक तरफ वो अपनी आत्मकथा लिखवा रही थी एक तरफ एक लब सेना के जरिए महिलाओं लड़कियों और वन्चितों के लिए काम कर रही थी उसे साजशन गोली का शिकार दिन दहाडे दिल्ली के विवी आईपी में इलाके में कर दिया जाता है यह है इस देश का लोकतंत्र और यहां आकर के आप से सवाल पूछना मौजू हो जाता है कि ऐसा क्यों है कि यह सब कुछ इतना आसानी से हो गया उलायम सिंग यादो के पहल पर उनके शव को उनके लोकसबाक्षित भदोही ले जाए जाता है आम जनता उनके दर्शन को मड़ती है तमाम बड़े बड़े नेता आफसोस जाहिर करते हैं अब इससे दल्चस्प बात समझे कि जिस व्यक्ति ने सामने आकर के यह कहा कि मैंने फूलन देवी के हत्या की है वह 2004 में यह बयान देता है कि मैं चंद दिनों में तिहार जेल से फरार हो जाऊंगा और 17 फर्वरी 2004 को तिहार जेल से फरार हो जाता है एक टेमपू आता है और वो इसमें से एक वर्दी धारी उतरता है और कहता है कि मुझे शेर सिंग राणा को पेशी के लिए ले जाना है और तिहार जेल के सारे करमचारी उसे दे देते हैं यानि 17 फरवरी 2004 को गोशना करने के बाद वो शेर सिंग्राडा जेल से फरार होता है 17 मई 2006 को कुलकाता के गेश्ट हाउस से दुबारा गिरफतार होता है 14 अगस 2014 में दिल्ली के नीचली अजालत उन्हें आजीवन का रावास देती है अक्टूबर 2016 में दिल्ली हाई कोट पचास हजार के जुर्माने पर शेर सिंग्राडा को जमानत दे देती है और अखबार की भाषा देखिए ये भाषा आपको बताएगी कि इस देश में 15 शोशित तब के का होने के बाद अब देखेत ही रह जाते है और जब यह शक्स बाहर आता है तो इसे हिंदू हिर्दे सम्राट कह करके सम्मानित किया जाता है यह राजपूतों की आनबान शान होता है यह तलवार लेकर प्रदर्शन करता है यह इस देश में होता है एक मलाह जाती की महिला जो जीवन भर जाती वाद सामंत वाद और पित्ति सता से लड़ने के प्रतीग बनती है उसका हत्यारा इस देश में राजपूतिक पार्टी बना बना करके घूम घूम करके स्वागत सम्मान समारोह में अपने को गौरवानित महसूस कर रहा है और यह भीड कौन लोगों की भीड़ है यह भी आप देखिए फूलन देवी ने अपनी एक जीवनी भी लिखवाई जिसमें फूलन कहती है कि जिसे बाकी लोग अपराद कहते हैं मैं उसे नयाय कहती हूँ मैं फिर से कह रहा हूँ फूलन देवी पर बात करते हुए आपको ठहरना होगा और अपराद के समाशास्त्र पर दकैत होने के समाशास्त्र पर हिंसा के समाशास्त्र पर ठहर कर विचार करना होगा पित्र सत्ता जाती वाद सामन्त वाद इन तीनों के नेकसस को ले करके अगर आप इन शब्दों के गहरे मनुविज्ञान को समाशास्त को समझेंगे तभी आप फूलन जैसी शक्सियत के साथ नयाय कर पाएंगे जो इस देश के बुद्धि जीवियों ने अकादमीक जगत ने कभी नहीं किया माला से इनने अपनी किताब लिखी इंडियाज बेंडिट क्वीन दे ट्रू स्टोरी आप फूलन देवी इसी पराधारित बेंडिट क्वीन नाम से शेकर कपूर ने 1994 में एक फिल्म बनाई जिसमें सीमा विश्वास ने फूलन देवी का रोल किया जिस पर कई तरह के आरोप लगे खुद फूलन देवी ने भी कई आपतियां दर्ज कराई मगर बावजूद इसके वो फिल्म बेंडिट क्वीन देश ही नहीं पूरे दुनिया में लोकपरी करती है फूलन देवी को इसने कई राष्ट्री और अंतर राष्ट्रे पुरस्कार जीते और फूलन देवी एक विद्रोही नाइका के रोप में पूरे दुनिया में चर्चित होती है रॉय मैक्स हम ने अपना एक पत्र बेऊहार किया फूलन देवी के साथ और जो फूलन देवी ने इसका जवाब दिया तो मैक्स हम वापस यहां इंडिया आते हैं और फूलन देवी के साथ बाचित करते हैं पत्वेवार करते हैं और इन सबसे मिल करके एक जीवने लिखते हैं जिसे Outlaw India's Pandit Queen and Me इस नाम से प्रकाश्चत किया जाता है इस किताब पर टेली ग्राफ लिखता है डेली टेली ग्राफ अ मौडरन डे रॉबिन होड आज के दोर की रॉबिन होड टाइम्स लिखता है कि वन अफ इंडियाज मोस्ट रिमार्केबल वुमेन वह रॉबिन होड अपने जीवन के उत्तरकाल में बुद्धिज्म के करीब ज इस देश में जब हात रस की पीड़ता को याद आती है तो फूलन देवी अपने उस पूरे वजूद के साथ जिंदा है फूलन देवी पर लोग गीत बने चंबल के लाखों में आज भी लोग अपने लोग गीतों में विवा गीतों में फूलन देवी को बहुत शान और डिस्कोर्स पर जो फूलन देवी को हिंसा, अपराधी वो डकैट की छबी से बाहर कभी देख की नहीं पाए दुनिया फूलन देवी को एक विद्रोही समझते रही और हमारे देश में फूलन देवी एक अपराधी ही रही जबकि फूलन देवी अगर किसी और मुल्क में होती या यही मुल्क अगर वाकई एक democratic institution होता आजाद खयाल होता तो वो फूलन देवी को अपने सराखों पर बिठाता क्यों कि हिंसा की परिभाषा दमन वशोशन की परिभाषा आप केवल ये देख रहे हैं कि कुछ पुरुशों को मार दिया जिसको आप कहरें बेगुना और आप कभी इस discourse में नहीं गए कि फूलन देवी और उसके लोग लगातार पूछते रहे कि आप हमारे बलातकारियों का साथ मत दीजिए आप बताइए वो लाला दीन और श्री राम ठाकुर के इतिहास में आप देखेंगे कि एक महिला जब अपने विद्रोह में आवाज उठाती है तो वो फूलन देवी बनती है डॉक्टर लोहिया कहते थे कि इस देश के महिलाओं को सीता सावित्री नहीं द्रोपदी के पास जाना चाहिए द्रोपदी को आईकॉन मानना चाहिए मैं ये बात कहता हूँ कि इस देश के महिलाओं को फूलन देवी को अपना आईकॉन मानना चाहिए जिसके आखों को देख करके किसी को भी बलातकार करने के पहले हजार बार सोचना पड़े इस देश में पैट्रियार की आज भी हाथ रस उन्नाव कर रही है कटुआ की गैंग रेप के शिकार लोगों के कुन्याए नहीं मिला उन्नाव की रेप पिड़िता कुन्याए मिला कहां मिला हाथ रस में जो बेटी रात को जला दी गई वो महिला कौन लोग है अगर फूलन देवी इस देश के आईकॉन होती तो कठुआ उन्नाव वहात रस नहीं होता और फूलन देवी हात रस के बलातकार पीडितों को याद नहीं आती यह है फूलन देवी की आवाज यह है फूलन देवी की एहमियत इस बात को आपको समझना होगा नागारजुन ने कविता लेकि फूलन देवी पर इन तस्वीरों के साथ इन कविताओं को मैं आपके बीच में रखना चाहता हूँ महिलाओं के मद छिपी है सो सो डांके डाले उसने एक एक के नाक तराशी एक एक के कुतर गई है कान दस्यों की तो आँखे फोड़ी बदल बदल कर घोड़े उड़ती जिला बदलती ही रहती फूलन देवी दुरगा माता की बेटी है कौन सामना कर सकता है दाएं बाएं बीसों को डंडा करती है कार्तूसों की मालाओं से हमने उसको पहचाना था मैनपूरी के एक गाओं में ठाकूर के घरड़टी हुई थे फूलन देवी लगता था हां सिंग वाहिनी प्रकट हुई है मैनपूरी के एक गाओं में नगारजुन की एक विता बहुत कुछ कहती है माथे पर लाल पट्टी डाले एक ऐसी लड़की जो चाहती तो आत्म हत्या कर लेती और फिर जाने के इतनी फूलन देवी अन्यायव शोशन का शिकार होती रहती मगर उसने पहले बंदूक उठाई बाद में कलम उठाई न उसका बंदूक उठाना इस जमाने को रासाया न उसका कलम उठाना रासाया पहले डकैतों के हाथों उसकी असमत लूटी गई उसकी आत्मसमान को जमीदोज किया गया और बाद में वच्छ कलम से एक नया इतिहास लिख रही थी आजाद भारत में चुनी हुई प्रतनिधी थी उसे दिन दहाड़े गोलियों से मारा गया फिर इस देश में जिन्डर डिसकूर्स कहा है एक कविता के साथ छोड़े जाता हूँ कि छोड़ो महदी खड़क समालो खुद ही अपना चीर बचालो दिउत बिछाए बैठे शकुनी मस्तक सब बिक जाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद न आएंगे कब तक आस लगाओगी तुम बिके हुए खबारों से कैसी रक्षा मांग रही हो दूशासन दर्भारों से स्वयम जो लज्जाहीन पड़े हैं वे क्या लाज बचाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद न आएंगे कल तक केवल अंधा राजा अब गुंगा बहरा भी है होट सी दिये हैं जनता के कानों पर बहरा भी है तुम ही कहो ये अश्र तुम्हारे किस को क्या समझाएंगे सुनो द्रोपदी शस्त्र उठालो अब गोविंद न आएंगे उमीद करता हूँ कि फूलन देवी को इस बातचीत के बाद आप नए सेरे से पढ़ने, समझने वज़ानने की कोशिश करेंगे और नए डिस्कोर्स में फूलन देवी को जेंडर जेश्टिस को, सोसल जेश्टिस को समझने में काम्याब होंगे बहुत सामान इसा परिचे समाजिक नएकी पार्चाला के इस वीडियो में आपको मैंने दिया है आपको ये बादचीत कैसी लगी नेचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अगर आपको ये बादचीत पसंद आ रही तो दन्यवाद